नमस्कार दोस्तों, हमारे हिंदी न्यूज चैनल में आपका स्वागत है इसके बाद वे राजगाट पहुंचे, जहां उन्होंने महात्मा गांधी को शुरधांचली दी हसन रूहानी शुक्रवार, 6 फरवरी, कोहेद्राबाद से दिल्ली पहुंचे हैं इससे पहले इरान के राश्ट्रपती हसन रूहानी ने बीते शुक्रवार, 16 फरवरी, कोहेद्राबाद में दुनिया भर के मुस्लिम समुदाय से एक जुट होने का आहवान करते हुए कहा कि अगर वे एक जुट रहें तो अमेरिका कभी यरूशलम को इसराइल की राजधानी के तोर पर गोशित करने की हिम्मत नहीं दिखाएगा, रूहानी भारत की तीन दिवसियर यात्रा पर आये हैं, उन्होंने कहा कि जो लोग यह सोचते हैं कि इसलाम, हिंसा एव आतंकवाद का धर्म है, उनका आकलन गलत है, रूहानी है, अधराबाद में एतिहासिक मक्का मस जिद में आयोजित एक मुसलिम सभा को संबोधित कर रहे थे, दोस्तों हमारी हर न्यूज को लाइक वर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद